अक्सर लोगों को आपने ये कहते हुए सुना होगा कि यूपीएससी में competition बहुत है, बिजनेस में competition बहुत है, कोई जॉब के लिए अप्लाई करो तो competition बहुत है। पर आज मैं आपको एक ऐसी कहानी बताने जा रहा हूँ, काल्पनिक कहानी, जिसे सुनने के बाद आपका नज़रिया उस competition को, उस डिफ़िकल्टी को देखने का नज़रिया बदल जाएगा। तो ये कहानी है दो शेरों की। दो शेर होते हैं जो जंगलों में घूमते घूमते जाते हैं और एक जगह जाकर बैठते हैं। उसमें से एक शेर को प्यास लगती है। वहीं थोड़ी दूर एक झरना होता है, पानी का झरना। पानी ऊपर से गिर रहा होता है, उसकी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आ रही होती है। तो प्यासा हुआ शेर पानी पीने के लिए वहाँ जाता है तो आवाज़ सुन के, आवाज़ को डर समझ के या आवाज़ से घबरा के वो ये सोचता है कि मैं पानी नहीं पीऊँगा और वापस लौट आता है। कुछ देर बाद जाता है तो वो पानी फिर से ऊपर से गिर रहा है, पानी का आवाज़ आ रहा है। फिर से वो कहता है, जब तक आवाज़ नहीं बंद होगी मैं पानी नहीं पीऊँगा। फिर से वापस आता है। ऐसा तीन चार बार होता है और वो ऐसा आके बैठता है तो उसके साथ वाला शेर बोलता है, क्या हो गया? तो उसे बताता है कि मुझे प्यास लगी है, वहाँ जा रहा हूँ, पर वो आवाज़ ही बंद नहीं हो रही है। जब आवाज़ बंद होगी तभी पानी पीऊँगा, ऐसे सोचा था। तो वो दूसरा वाला शेर बोलता है, वो आवाज़ पानी की ही है। वो आवाज़ जब बंद हो जाएगी तो हो सकता है कि वहाँ पानी भी न रहे। तो इसी कहानी के साथ हमें ये देखना है कि ये Opportunity, competition और डिफ़िकल्टीज के साथ भी ऐसा ही होता है। जहाँ पे competition है, Opportunity है, वहाँ पे हमें ये कहानी रिलेट करने के लिए यूज़ करनी चाहिए। देखिए, जहाँ पर Opportunity है वहाँ पे competition है। यूपीएससी में किसी को आईएएस बनना है तो पहले से ही देखता है कि देखो इतना competition है, दस लाख लोग अप्लाई कर रहे हैं, उनमें से सौ लोग आईएएस बनने वाले हैं। कोई बिजनेस के लिए जाए तो वो बोलता है कि देखो इतने इतने सारी प्रॉब्लम्स है, इतने इतने सारी competition है, मैं कब सक्सेस इसमें पाऊँगा। कोई जॉब के लिए अप्लाई करना है, फॉर एग्जांपल सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए, तो पहले से ही लोग कहते हैं कि वहाँ पे पाँच सौ हज़ार रेज्यूमे पहले से ही होंगे, मेरा सीवी कब शॉर्ट लिस्ट होगा, मेरा इंटरव्यू कब होगा, उसमें से मेरा सिलेक्शन कब होगा। तो आपको ये मानना चाहिए कि जहाँ पे Opportunity है वहाँ पे competition है। आपको competition में कूदने की आदत डालनी पड़ेगी, तभी हम सक्सेस पा सकते हैं। नहीं तो उसी शेर की तरह हम बिना पानी पिए ही लौटेंगे तो हम कभी सक्सेस नहीं हो सकते हैं।
तो उसी उसी शेर तो उसी शेर की तरह हम कभी भी पानी नहीं पी पाएँगे। तो मैं आपको ये कहता हूँ कि competition में कूदना सीखो, competition की आदत डालो और जब competition में उतर के आप सक्सेसफुल बन जाओगे और पीछे मुड़ के देखोगे तो कहोगे कि मैं competition में उतरा, इसीलिए आज सक्सेसफुल हूँ। अगर डर के बैठा होता तो सक्सेसफुल नहीं होता। फिर आप आपकी ज़िंदगी को पीछे मुड़ के देख के कहोगे कि हदें जब घर से निकली तो गाँव गाँव चली, कुछ यादें मेरे संग पाँव पाँव चली। सामना जब धूप से हुआ तो तजुर्बा हुआ, वो ज़िंदगी भी क्या जो छाँव छाँव चली। तब आप लोगों के कहोगे, लोगों को कहोगे कि कंफर्ट जोन छोड़ दो यार, competition में उतरो, हार्ड वर्क को मत देखो, उसके बाद जो सक्सेस मिलने वाला है उसको देखो।